नमस्कार, मैं वेशाली मेरे सी यूट्व चैनल में आपका स्वागत है मेरी आज की रेज़िपी है ज़्वार के आटे का हल्दी दोसा तोसद हम कही तरिके से बनाते हैं ज्यावल का दोसा यह सूजी का दोसा बेसन का दोसा आज मैं ने बनाया healthy जूआर के दोसा है जो बनाने तो असान है k Jake घाने में बहुत ही तेस्टी लगता नाष्टे के लिए एक बहुत ऐच्छा ऑप्षेन है तो चलिए देखते हैं जूआर के दोसे में लगने दोसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें बेटर बनाना होगा दोसे का बेटर बनाना होगा मैंने बाउर ले लिया और उसमें में डाल दूंगी शूजी 2 summat kata मैं इसमें पानी डालके बेटर बना रही हूँ चाहि तो आप इसमें थोड़ा दही भी डाल सकते हो स्वादनुसा नमक और नमक जब भी खाएं सेंदे नमक खाएं हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही फायदे बन्दे तो बस फानी डाल के और अच्छा बैटर त्यार करना है पतला नहीं बनाएंगे नॉर्मली दोसे का जो चावल के आटे और उड़ा दाल का दोसा बनता है एक न जादा गाड़ा ना जादा पतला उस तरह सामें बैटर तयार करना है क्याया इए पिए अभी हमें सूजी डाली है तो जैसे आपको पता होगा कि ज्वार काटे में जादा ग्लूटन नहीं है ynुता घ्लूटन फ्री होता यह तो हमें दोसा बनाने के लिए जैसे मै रिषा तो जैसे सूजी फूलेगी, तो इसे डोसा बहुत ही अच्छा से बनता है, तो अलगब 15-20 मिनिट के लिए आप इस बैटर को जरूर पिखो करके रखें, इससे डोसा बहुत ही अच्छा बनता है, यह देखे, अच्छे से मिक्स करते जाएंगे, यह देखे, डोसा बनाने के के लिए बैटर बहुत ही अच्छे से बन गया है, और अभी आप देख सकते हो अच्छा फ्लोइंग यह पतला है, तो क्योंकि इसमें सूजी डली ही तो यह फूले का भी, तो बस अभी मैं ढखकर यह रख देती हूँ 15-20 मिनिट के लिए, यह देखे, दोसा बनाने के लिए हमारा बैटर बिल्कुल तयार है, और यहाँ पर मैंने तवा रख दिया, बिल्कुल धीमी आज पर गया सौन की हुए, तो आप मैं दोसी का बैटर डालूँगी, और अच्छे से फैला दूँगी, अब शूरु में छोटे साइस के बना सकते हो, जैसे एक दो बनने लगते ह तो बहुत अच्छे से दोसी यह बनने लगते हैं, यह देखे अच्छे से फैला दिया है, और लो से मिदियम हीट पर अच्छे से सिखने देंगे दोसे को, जैसे उपर से गलाप चेंज होने लगेगा, उसके बाद हम पलटेंगे, चाय तो आप एक साइड से भी सेख सकते ह यह देखे जवार के अटे के लोसा आप देख सकते हो उपर से ड्राई हो गया है, तो आप इसमें थोड़ा थोड़ा सा घी लगा दूँगी, घी से बहुत अच्छा टेस्ट भी आता है, और जैसे हम पलट के सेखते हो तो अच्छा क्रिस्पिनेस भी आ जाता है, तो आप इसे पलट दूँगे, आप देख सकते हो इसे किनारे छुट गए, तो हलकी हाथ से पहले किनारे से इस तरह से आप देख सकते हो इसमें हलकी हलकी सी जाली भी दिख रहे है, और पलट देते हैं, यह देखे किता प्यारा कलर आया है, आप देख सकते हो कि जवार के अटे हो स सूजी का दोसा बनाने में कुछ जादा मुश्किल नहीं होती है और कभी यह हो सकता है कि जवार के आटे में ग्लूटन नहीं होता है हमने सूजी डाली तो जैसे बारीक हुई है मोटी अगर आपका डोसे टूट रहे हैं तो आप किसी की कॉंटिटी बढ़ा सकते हैं जैसे थ पलट के दिखा देती हूँ यह देखिए अच्छे से सिख चुका है हलका हलका सा गुलाबी आगया इसमें कलर तो आप मैं इसे निकाल लेती हूँ यह देखिए कितने अच्छे से पलट गया और आप देख सकते हो कलर कितना प्यारा आया है इसका यह देखिए तो इसी तरह बना लेते हूं। अगर तबह ज़्यादा गरम हो गया है, तो आप गया शॉफ करके पहलाें। उसके बार गया सॉन करें। क्योंकि ज़्यादा हीट पे हम फेलाते हैं, तो यह बैटर चिपकने लगता है। यह देखिए कितने अच्छे से फैर गया है तो इसी तरह से मैं डोसे बना लूँगे इसके बाले से सर्व करूँगी कर्मा गराम जवार के आटे का डोसा बनके दयारे खाने के लिए जिसे मैंने चीली गार्लिक की चटनी के साथ में सर्व किया तो आप भी इस असान सी रेसिपी को ज़रू ट्राइ कीजिए क्योंकि रोसा बहुत ही हल्दी है नाच्टी के लिए बहुत अच्छा ऑप्शन है तो मेरी रेसिपी को ट्राइ करके कमेंट करके बताना और ना भूलें की रेसिपी आपको क्यासे लगी और मेरी यूट्टी चैनल को लाइक, शेयर और सब्स्क्राइब करना भी ना बूलें तो मिलते हैं एक नही रेसिपी के साथ धिन्यवाद